पांच मिनेट या तीन मिनेट कहते हैं तो लगता है जैसे फांसी देने से पहले अंती मिच्छा पूछी जा रहे यह सब बढ़ी खुशी हुभी माननिय मंत्री जी यहां है अभी नव नियुक्त मंत्री जी हैं फोटो वोटो तो अपनी जगा इनकी एक चीज मुझे अच्छ सा नाम रखो उस नाम के पीछे काम ना हो तो दीरे दीरे बोलना कम करते हैं उसके बारे कि छप टपकड़े यह बाल्टी लगी हुए है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है गांदे जी के चश्मे कौंटांग दे जर्वत थी चश्मा पहनने के शुक्रिया पांच मिन मिनट शुक्रिया उपसभापती महद है जब आप पांच मिनट या तीन मिनट कहते हैं तो लगता है जैसे फांसी देने से पहले अंति मिच्छा पूछी जा रही है यह समय आप ही लोग करते हैं जानता हूँ सर आपका दोस्ट थोड़े ही है लेकिन दुखड़ा भी कहा र मैं बड़ी खुशी हुई माननियम मंत्री जी यहां है अभी नव नियुक्त मंत्री जी हैं बड़ा अनुभव है हर्याना का और अच्छा भी भाग भी मिला है चुनौतियां भी बहुत हैं फोटो वोटो तो अपनी जगह सर मैं स्मार्ट सिटी से अपनी बात शुरू करू उस नाम के पीछे काम नहो तो दीरे दीरे बोलना कम कर दो उसके बारे माँ अब अब यहाल में रास्टपती भवन में गंतंत्र मंडप बना साहब गंतंत्र का मंडपी करण नहीं होना चाहिए यह उचित नहीं लगता है महराल उपसभापती महोद है बिजय साही रेड़ी जी प्रियंका जी इन लोगों ने बड़ी चिंताविक्त की पार्लेमेंट की बिल्डिंग में कल जो हुआ या पिछले वर्ष जो हुआ मैं कहता हूँ ना समझ लोग है सर यह तो विशुद भारतियता का हैसास कराता है कि जब बाल्टी से पानी सर ना समझ सब अचा मैं वापस लेता हूँ ना एकदम भुपेंद्र भाई इसलिए आपको यहार रहना चाहिए मैं यह कहना चाह रहा था कि मेरे साथियों ने साथ इसकी मर्म को नहीं समझा कि छट बकड़े है बाल्टी लगी हुए है पूरा हिंदुस्तानी फिल्मों का सीन है मैं इसलि स्वच्च भारत अभियान में गांदी जी के चश्मे को हम टांग देते हैं वैसे स्वच्चता की और गांदी जी का चश्मा जरुवत थी चश्मा पहनने की चश्मा वहां रख देने की नहीं गांदी का चश्मा नहीं पहन सकते क्योंकि दो परस पर बिरोधा बासी होगा एक साथ नहीं चल सकती को कि मुझको नाम लेना भी बुरा लग रहा है सर्थ तीसरी में मंत्री जी को कहूंगा स्ट्रीट वेंडर्स शेहरों की रीड होते हैं उनके साथ में आई कीजिए नाइस्ताफी हो रही है उनके साथ आपकी नीतियां कुछ बनती है फुलिस प् में जिसको हम कहते हैं PM स्वानिधी आपका एलोकेशन भी 30 प्रतिशत कम हो गया है तो मैं आपसे आगरह करूंगा उसको देखिए IEC स्वच्छता में IEC में लोकेशन कम हो गया है अमृत में आधा काम भी नहीं हुआ है प्रपगेंड़ा अपनी जगह और मैं एक चीज कहू ग्रामीन पलायन ग्रामीन अर्थवेवस्था उस पर आपकी नजर नहीं होगी आपकी पकड़ नहीं होगी तब तक शहरों में लोग आएंगे आप एकुमडेट करने में फेल करेंगे आपके बदले कल को हम हो तब भी वो दिक्कते होंगी मैं एक चीज और भी उसमें कहू है तो आपको श्रमिक लगातार चाहिए मजदूर लगातार चाहिए और वो मजदूर जब आपको बिल्डिंग मना के देता है उसके बाद वो मजदूर आपको भारी लगने लगता है वो जहां रहते हैं उसको आप सलम कहते हैं और उस सलम को अपनी नजरों से दूर करना च और ये सेटलाइट मेट्रो पॉलिस नहीं कि एक स्लम रियाबिलिटेशन किया दिल्ली से 40 किलोमीटर दूर जाके रख दिया कैसे काम करेंगे कैसे रोजगार चलेगा तो ये चीजें सीवर ड्रेनेश के बारे में कही साथ ही बोल चुके हैं मुझे तो अक्सर यादा आता है बिद्यारती जीवन में हरपा मोहन जोदरों की ड्रेनेश सिस्टम की तारीब सुनता था सर अगर टाइम मशीन हो तो वापस चला जाए वो ज्यादा बेहतर था मैं और एक आखरी चीज़ करूँगा सर आजादी के बाद अपने देश में मल्टी कास्ट मल्टी कमिनिटी हा आज वो सारी चीज़े खत्म हो गई जातियों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है समुदायों के नाम पर हाउसिंग सुसाइटी है और कुछ समुदाय के लोग किसी भी सुसाइटी में नहीं रह सकते ये हमारी राजनीत और नीत ने ताय कर दिया है शुक्रिया सर जाहिए कर दो